नमस्ते, मैं हूं सचिन गोयल और आपका स्वागत करता हूं jaipurthepinkcity channel पर। लीवर में फैट जमा हो गया है, फैटी लीवर जिसको बोलते हैं, लीवर में सूजन आ गई है, तो उसके लिए घरेलू नुस्खा बता रहा हूं दोस्तों। फैटी लीवर का ये जो नुस्खा है दोस्तों, इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि ये लेते ही असर करता है। ऐसा नहीं है कि आपने लिया और धीरे-धीरे कई महीनों में असर करेगा, क्योंकि लीवर जैसी चीज़ के लिए जो दवाएं होती हैं ना दोस्तों, वो बहुत लंबे टाइम के लिए चलती हैं और वो भी केमिकल वाली महंगी दवाएं होती हैं जो सेहत को नुकसान पहुंचाती है। ये घरेलू नुस्खा है, तुरंत असर करता है और कोई नुकसान भी नहीं करता है। चार हफ्तों में तो ये लीवर में जमा एक्स्ट्रा फैट पूरा का पूरा खत्म कर देता है, लीवर को ठीक कर देता है। फैटी लीवर हो गया है, कब्ज की शिकायत रहती है, पेट साफ नहीं होता, सुबह सुबह बहुत जोर लगाना पड़ता है, कुछ भी खाते हैं तो खाना नहीं पचता है, गैस बहुत ज़्यादा बनती है। तो ये नुस्खा जो मैं बता रहा हूँ ना, उससे आपकी ये सारी समस्याएं भी जड़ से खत्म हो जाएंगी। बच्चे बड़े सभी इसको ले सकते हैं, घर में से ही सब चीज़ें आपको मिल जाएंगी। तो यहाँ पे हमने नींबू लिया है दोस्तों, नॉर्मल नींबू जो हम रसोई में काम में लेते हैं ना, वही नींबू लेना है। बिजोरा वगैरह कई तरह के नींबू बाजार में मिलते हैं, वो नहीं लेने हैं। जो नॉर्मल नींबू हम सब्जियों में सलाद में यूज़ करते हैं निचोड़ने के लिए, बस वही नींबू ले लेना है। ये जो नींबू होता है दोस्तों, ये लीवर के लिए बहुत फायदेमंद होता है। ये लीवर के अंदर जमा चिकनाई को बिल्कुल वैसे ही साफ कर देता है जैसे ये बर्तन पे जमा जितनी चिकनाई को एकदम साफ कर देता है। तो यहाँ पे हमने नींबू का रस निकाल लिया है। अब क्या करना है, तो एक कटोरी में हम डाल लेंगे ये एक चम्मच नींबू का रस, जो खाने वाली चम्मच होती है वो भरकर डाल लेंगे। अब जो दूसरी चीज हम लेंगे वो है ये एलोवेरा, क्योंकि ये लीवर के लिए अमृत है। ये जो एकदम हरे रंग की चौड़ी पत्ती वाला एलोवेरा होता है, ये घरेलू नुस्खे बनाने के लिए बेस्ट होता है, इसी को काम में लेना चाहिए। आपके पास एलोवेरा का पौधा लगा हो तो आप उसमें से फ्रेश पत्ती ले सकते हैं। आजकल तो बाजार में सब्जी बेचने वालों के पास भी ये आराम से मिल जाता है, वहां से ले सकते हैं। और बाजार में बना बनाया इसका जूस भी मिल जाता है, वो भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको घर पे ही एलोवेरा जूस फटाफट निकालने का आसान सा तरीका बता रहा हूँ। एलोवेरा की पत्ती को काट कर इसका छिलका एक तरफ से जब हटा देंगे तो आपको इसका जो गूदा है, जिसको एलोवेरा जेल कहते हैं, वो दिखने लग जाएगा। इस जेल में इसका सारा जूस मौजूद होता है दोस्तों। तो इसके जूस को निकालने के लिए हम क्या करेंगे, अब एलोवेरा का ये जो गूदा दिख रहा है, इसको हम इस तरह से एक चम्मच की हेल्प से खुरच लेंगे, स्क्रैप कर लेंगे। आप करेंगे ना तो देखेंगे ये तो बड़ी आसानी से एलोवेरा का जूस निकल आएगा, कोई मेहनत नहीं लगेगी, एकदम आसानी से और फटाफट एलोवेरा का जूस निकल कर आ जाएगा। और ये जो एकदम ताज़ा एलोवेरा का जूस है ना दोस्तों, ये सबसे ज़्यादा बढ़िया और सबसे ज़्यादा पावरफुल है, लीवर के लिए अमृत है। इसलिए बाजार वाले के बजाय मैं फ्रेश निकालना बता रहा हूँ। तो ये एलोवेरा जूस निकल गया है।
अब ये जो फ्रेश एलोवेरा जूस हमने निकाला है ना, इसका क्या करना है, हमको इसकी चार चम्मच, जो हमारी खाना खाने वाली चम्मच होती है ना, वो चार चम्मच भरकर हमारे नींबू के रस में डाल लेनी है। एक चम्मच हमने नींबू का रस लिया है तो उसका चौगुना यानी चार चम्मच हमको एलोवेरा जूस ले लेना है। अभी ये तैयार नहीं हुआ है, अभी इसमें एक चीज़ मिलाना और बाकी है, और वो चीज़ है ये अदरक। दोस्तों, अदरक हम सब जानते हैं खाना पचाने के लिए कितनी फ़ायदेमंद चीज़ होती है। ये पेट को ठीक रखती है, बदहजमी नहीं होने देती और अगर हो गई हो तो उसको ठीक कर देती है। उल्टी आने की प्रॉब्लम को तुरंत ठीक कर देती है, लीवर के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। तो ये तो हम सबकी रसोई में हमेशा रखी ही होती है। तो आपको क्या करना है कि एक मीडियम साइज़ के अदरक के टुकड़े को छील लेना है। छील करके इसका छिलका हटा देना है। छिलका हटाने के बाद में जो हमारा कद्दूकस होता है उससे हम अदरक को कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस करने से रस से भरे हुए अदरक के छोटे छोटे लच्छे हमको मिल जाएंगे। इनसे बड़ी ही आसानी से अदरक का रस निकल जाएगा। कैसे निकलेगा? ये जो अदरक हमने कद्दूकस की है, हम इसको चलनी में डाल लेंगे और चम्मच से दबाएंगे और बहुत ही आसानी से अदरक का रस छनकर निकल आएगा। एकदम फ्रेश रस है। आप इसको तीन चार दिन फ्रिज में भी रख सकते हैं। अब ये जो अदरक का रस है, इसकी आपको लेनी है आधा चम्मच, केवल आधा चम्मच एक बार में लेनी है। बाकी बचा हुआ रस आपको फेंकना नहीं है, फ्रिज में रख लेना और दोबारा काम में ले लेना, बार बार निकालने की ज़रूरत नहीं है। तो एक चम्मच नींबू का रस, चार चम्मच एलोवेरा जूस और आधा चम्मच अदरक का रस, ये तीनों चीज़ें आपको अच्छी तरह से मिला लेनी है। ये आपकी एक बार की डोज बन गई है। ये पूरी की पूरी एक डोज आपको दिन में कभी भी एक बार पूरी की पूरी पी लेनी है। सुबह सुबह खाली पेट लेते हैं ना, तो इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। बहुत से लोग सुबह सुबह नहीं ले सकते हैं तो वो शाम के टाइम भी ले सकते हैं। इसी तरह एक डोज रोज़ाना फ्रेश बनाकर पीनी है। कोशिश कीजिए कि डेली इसको आप एक ही टाइम पर पिएं ताकि हर चौबीस घंटे में इस दवा की एक डोज आपकी बॉडी में पहुंच जाए। अगर पाँच से दस साल तक की एज के बच्चों को देना हो तो इसकी आधी खुराक दीजिए और ध्यान रहे कि पाँच साल से छोटे बच्चों को ये दवा बिल्कुल नहीं देनी है। ये ऐसा रामबाण इलाज है जिसको यूज़ करने से लीवर बहुत तेज़ी से ठीक होने लगता है। ये बहुत आसान सा तरीका है लीवर की सारी बीमारियों को ठीक करने का। आप केवल दो हफ्ते इसे करके देख लीजिए, आपको इसका रिजल्ट खुद ही नजर आ जाएगा। चार हफ्तों में तो ये लीवर की सूजन और लीवर फैट दोनों को ख़त्म कर देगा और आपका लीवर एकदम हेल्दी हो जाएगा। खाना नहीं पचता हो तो वो भी पचने लग जाएगा। तीस तीस साल पुरानी कब्ज हो तो वो भी इससे एकदम ठीक हो जाएगी। पेट में गैस बहुत बनती हो तो वो भी एकदम ठीक हो जाएगी। तो ये था फैटी लीवर की समस्या को ठीक करने का हमारा आज का नुस्खा। आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी।
आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरेलू नुस्खे देखते रहने के लिए jaipurthepinkcity channel को सब्सक्राइब कीजिए।